तो सरकारी अस्पताल में डॉक्टर साहब नहीं जाते हैं और प्राइवेट अस्पताल में बैठकर मोटा मोटा पैसा लेकर दिन रात मरीजों का इलाज करते हैं। तो अब सतर्क हो जाइए, क्योंकि तेजस्वी यादव की नजर आप पर लग चुकी है। 700 से ज्यादा डॉक्टरों की लिस्ट तेजस्वी यादव के पास पहुंच चुकी है, जो पिछले कई महीनों से अनुपस्थित है। 6-6 महीने से वे सरकारी अस्पताल में पहुंचे ही नहीं और सरकार से हर महीने लाखों लाखों की सैलरी ले रहे हैं। इन डॉक्टरों पर तेजस्वी यादव की नजर लग गई है और अब तेजस्वी कह रहे हैं कि छोड़ेंगे नहीं, सब डॉक्टरों का हिसाब होगा। और वे कहते रहे हैं कि कई डॉक्टर तो ऐसे हैं जो सालों सालों से एब्सेंट हैं। इसमें से एक डॉक्टर तो ऐसा है जो 12 साल से बिहार के सरकारी अस्पताल में पहुंचा ही नहीं और 12 साल से सरकार उसको हर महीने तनख्वाह दे रही है। तेजस्वी ने सबको पकड़ लिया है, सबका लिस्ट उनके पास पहुंच चुका है और वे कहते हैं कि प्राइवेट अस्पताल में देखने के लिए समय है, वे ग्रामीण क्षेत्रों में सरकारी अस्पताल में उनकी पोस्टिंग है तो वहां पर नहीं जाते और शहर में प्राइवेट अस्पताल में मरीज देखते हैं। मतलब कि तेजस्वी यादव अब सब पर कार्रवाई करने के लिए मूड बना चुके हैं। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। यह वीडियो मां भवानी डेकोर प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा प्रायोजित है। मां Bhavani decor private limited tiles, marble और ग्रेनाइट बेचती है। अगर आपको भी अपने सपनों का घर बनवाना है तो इनसे संपर्क कीजिए। और अगर आपका घर मुजफ्फरपुर से कहीं बाहर है फिर भी यह लोग बेहद ही सस्ते और किफायती दाम में आपके घरों तक टाइल्स और मार्बल पहुंचाएंगे और आपके सपनों के घर को बनाने में आपकी मदद करेंगे। ज्यादा जानकारी के लिए नीचे जो नंबर दिखाई दे रहा है उस पर कॉल कीजिए और बातचीत कीजिए, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। अब वापस आते हैं बिहार के कामचोर डॉक्टरों पर और तेजस्वी यादव पर। तेजस्वी यादव के स्वास्थ्य विभाग संभालने के बाद से ही स्वास्थ्य विभाग में आप कह सकते हैं कि हड़कंप मचा हुआ है। रोज तेजस्वी यादव कुछ नया आदेश देते हैं, रोज तेजस्वी यादव कुछ नया टेस्ट करने लगते हैं। और उसके बाद तेजस्वी यादव ने एक जांच करवाई तो पता चला कि 6-6 महीने से डॉक्टर तो बिहार के सरकारी अस्पताल में पहुंचे ही नहीं। तेजस्वी यादव का माथा ठनक गया। उन्होंने कहा कि अब पता लगाओ कि डॉक्टर करते क्या है। तब पता चला कि डॉक्टर शहर के प्राइवेट अस्पताल में प्राइवेट तौर पर, मतलब कि मोटा मोटा पैसा लेकर मरीजों का इलाज करते हैं, लेकिन सरकार उन पर लाखों रुपया खर्च कर रही है, लाखों रुपया का तनख्वाह दे रही है, उसके बावजूद वो डॉक्टर सरकारी अस्पताल में जाकर मरीजों का इलाज नहीं कर रहा है।
अब तक जो जानकारी आई है उसके मुताबिक 700 से ज्यादा डॉक्टरों की लिस्ट तेजस्वी यादव के पास पहुंच गई है। 705 ऐसे डॉक्टरों को चिन्हित कर लिया गया है, उनका नाम बकायदा लिख लिया गया है जो 6-6 महीने से अनुपस्थित हैं और सरकारी खजाने से, सरकार के पैसे से, स्वास्थ्य मंत्रालय के पैसे से अपना तनख्वाह हर महीने लेते हैं। मतलब कि सरकार को कई करोड़ों का चूना ये 700 से ज्यादा डॉक्टर मिलकर लगा रहे थे और अब तेजस्वी यादव ने इन सबको पकड़ा है। इन सबका हिसाब होगा कि आखिरकार जब सरकार उनको पैसा दे रही है, सरकार उनको महीने का तनख्वाह दे रही है, उनकी पोस्टिंग सरकार किसी सरकारी अस्पताल में करवाती है, तब वहां पर वो डॉक्टर जाकर अपना ड्यूटी क्यों नहीं करते? जितने समय तक उनको अस्पताल में रहना होता है उतने समय तक अस्पताल में रहकर मरीजों का इलाज क्यों नहीं करते? और आखिरकार डॉक्टर सरकारी अस्पताल में ना जाकर पैसा लेते हुए भी प्राइवेट अस्पताल में जाते हैं और वहां पर मरीजों को प्राइवेट तौर पर देखते हैं और निजी तौर पर देखने का मतलब है कि मरीजों से मोटा पैसा लेते हैं। तेजस्वी यादव पिछले कुछ दिनों से लगातार कह रहे थे कि हमने जांच कराई है और कई डॉक्टर ऐसे रडार पर हैं और अब आखिरकार उन डॉक्टरों का पूरा काला चिट्ठा सामने आ गया है। तेजस्वी यादव के पास 700 से ज्यादा डॉक्टरों की सूची है और अभी एक दिन पहले जो सरकारी अस्पतालों के डॉक्टर हैं वो बायोमेट्रिक अटेंडेंस का विरोध करते हुए हड़ताल कर रहे थे। वे कह रहे थे कि हम हड़ताल करेंगे, बायोमेट्रिक अटेंडेंस खत्म कीजिए। बायोमेट्रिक का मतलब कि अंगूठा से जो अटेंडेंस लगता है और उसमें कोई फर्जीवाड़ा नहीं हो सकता है, मतलब कि अस्पताल में डॉक्टर को आना ही पड़ेगा और शायद यही उनकी परेशानी थी। और अब तेजस्वी यादव ने उनके नस को पकड़ लिया है और तेजस्वी यादव के पास 705 डॉक्टरों की सूची है जो कि सरकारी अस्पताल में देखने के लिए मरीजों को सरकार से लाखों का पैसा लेते हैं और देखते प्राइवेट अस्पताल में हैं। अब इन सब डॉक्टरों के बुरे दिन शुरू हो चुके हैं। तेजस्वी यादव ने कह दिया है कि इन सब पर कार्रवाई होगी और निश्चित तौर पर ऐसे डॉक्टरों पर कार्रवाई होनी भी चाहिए जो सरकार से पैसा लेते हैं और सरकारी अस्पताल में मरीजों का इलाज नहीं करते। और अगर कोई मरीज जाता है, वे रहते भी हैं तो बातचीत ऐसे करते हैं जैसे कोई एहसान कर रहे हो। बाकी सरकारी अस्पताल के डॉक्टरों के बारे में आपका अनुभव क्या है, आपका विचार क्या है, आपका एक्सपीरियंस क्या है, उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। वीडियो शेयर कीजिएगा। आगे जो कुछ नई जानकारी आएगी, जो कुछ नया अपडेट आएगा, Janta Junction के माध्यम से आप तक मिलते रहेगा। आप Janta Junction के साथ जुड़े रहिए। कैमरे पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।